वल्कम बैक तो माइच आइप के लिए एक ऐसा हेर पैक लेके आए हूँ सफेद बालों के लिए इसपेशली जिसका में इंग्रीडियन्ट है दही दही में मिलाएंगे हम एक ऐसे इंग्रीडियन्टटेच अपके सफेद बालों को काला करेगा बालों की जो blackness होती है, जो melanin होता है, उसे promote करता है, और बहुत भी बढ़ियां सा natural ingredient है, तो चलिए start करते हैं आज की वीडियो, वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा कि किस तरह से मैंने इसे बनाया है और कैसे इसे apply करना है, चलिए start करते हैं, सबसे पहले मैंने लिया है दही यानि की curd, एक बोल के बराबर दही लिया है, इसमें हम एड़ करेंगे मेथी दाना, दो चमच मेथी दाना, मेथी हमारे बालों के लिए बहुत बढ़ियां होता है, सपेशली सफेद बालों के लिए, क्योंकि मेथी बे होता है अमीनो आसिड्स जो आपके ग्रे है को क्योर करता है, प्रीमचियर ग्रेंग हो गई है, समय से पहले हो गई है, तब तो यह बहुत बड़ियां काम करता है, और ऐसे भी आपके सफेद बाल है, इसे रेगिलर यूज स希望 करने से, आपके सफेद बाल दियर दियरे क्योर हो जाते है contain तो उसके बाद आपको इसे ग्राइन करना है तुरंत आपको ग्राइन नहीं करना है क्योंकि यह पिसेगा नहीं कम से कम चार से पांच गंटे छोड़ दे और दही के साथ ही इसे ग्राइन करें इसके बाद हमें अपना हेर पैक का पाउडर त्यार करना है तो हम ले रहे हैं महंदी आप कोई भी महंदी ले सकते हैं दोस्तों मैं जो यूज़ कर रही हूं जरूरी नहीं है कि आप वही ले क्योंकि कई सारे लोग आके कहते हैं कि यह मुझे सूट नहीं करता वो नहीं करता तो इस चीज से निश्चिंत रहिएगा दो चमच में डालूंगी कॉफी पाउडर दो बड़ा चमच हम लेंगे कॉफी पाउडर का और बहुत ही बेसिक सा हेर पैक है जादा कुछ आपको इंग्रीडियन्स में चाहिए नहीं क्योंकि आज कल बाहर जाना तो मुश्किल है तो मुझाद करेंगे अपना देही और मेथी का पेस्ट बनाकि रखा था वह बहुत जादर थिक पेस्ट आपको नहीं बनाना है इस तरह के पकाइश बनाऊं कि अच्छे से मिक्स हो जाए और बहुत ही फाइं पेस्ट बनाना है वर्ना इस हेयर पैक को लगाने में आपको दिक कर दहें कि इसी से कलर बहुत अच्छा आजाएगा एक बार इसे बहुत ही ताकि कोई के लौ मंडी दोस्तों मेहन्दी लगाने के बहुत लोगं को कंफूजन होता है डाउट होता है कि वाल डेड िक जयते हैं औरेंच हो जाते हैं यहाते हैं ऐसा कुछ कुछ नहीं होता है मुझे कम से कम 3-4 साल हो चुके हैं मेंदी लगाते हुए ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है बस जरुवत गये होती है कि कुछ ऐसे इंग्रीडियंट समस्के साथ मिलाएं जिससे हमारे बाल ड्राइड डामेज नहीं हो और हमारी प्रॉब्लम भी सॉल हो आप चाहें तो इसमें आमवला पाउडर भी आड़ कर सकते हैं मैंने स्किप किया है क्योंकि आमवला पाउडर में काफी यूज़ कर चुकी हूँ बहुत ही बढ़िया सा स्मूथ सा पेस्ट बनता है मेथी डालने की वज़े से कलर और भी जादा बढ़िया है और मेथी होने के बाद बालों को ऑईलिंग करें और नेक्स दे ही शैंपू करें इस हैर पैक को ट्राइजरूर करिएगा सारे इंग्रीडियंट्स आपके घर में अल्री अवेलिबल होंगे पसंद आई है वीडियो ते से जादा से जादा लाइक और शेयर कर दीजेगा और चैनल को स सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजे मैं मिलती हूँ आप से अपनी नेक्स वीडियो में तिल देन टेक केर और बाइबाए